तो जी हाँ छात्रों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jeet classes India पर। और मैं यहाँ पे एकदम गर्दा मचाने आ चुका हूँ आपका त्रैमासिक परीक्षा 2022-23 का विषय आपका गणित का आपका यहाँ पे आपका पेपर लेके आ चुका हूँ। आपका 10 आपको अक्टूबर को गणित के पेपर में आपको सेम सेम क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो आप
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या बात।
तो आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना, यकीन मानिए छात्रों, यदि आपने ये पेपर कर लिया ना तो यहाँ पे आप एकदम गर्दा मचा दोगे। आप यहाँ पे 10 अक्टूबर के पेपर में
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
जैसा कि आप जानते हो कि आपका पेपर स्टार्ट होने वाला है आपका 7 आपका अक्टूबर से 19 सितंबर से पेपर होने वाला था, लेकिन यहाँ पे पोस्टपोन हो चुका है, आपका डेट आगे बढ़ चुका है। तो पूरा पेपर मेरे पास है, देख सकते हैं, और आपको मैं हर एक क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूँ। चलिए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और जो भी छात्र पहली बार विजिट कर रहे हैं, वीडियो को दिल से लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। एकदम आपका ओरिजिनल पेपर आपका 75 मार्क का आपका पेपर आने वाला है और आपको समय आपको ढाई घंटा दिया जाएगा। यदि आपने ये पेपर कर दिया तो पेपर में आप यहाँ पे गणित के पेपर में आप एकदम गर्दा मचा कराएंगे। तो चलिए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आपको मैं बता दूं, यहाँ पे आपके पेपर के साथ मैं यहाँ आपको हर एक क्वेश्चन का आपको यहाँ पे सोल्यूशन भी आपको दूंगा। जहाँ पे देख सकते हैं हर एक क्वेश्चन का आपको यहाँ पर सोल्यूशन मिलेगा, एकदम आपका लिखित आंसर, एक एक क्वेश्चन के आपको आंसर मैं बताने वाला हूं। तो चलिए फटाफट यहाँ पे आपको लास्ट क्वेश्चन, जितने टोटल आपके क्वेश्चन के सभी के आंसर मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूं और इस वीडियो में एकदम गर्दा मचाने वाला हूं, धुआं धुआं कर देंगे। तो चलिए फटाफट जो भी छात्र यहां पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, वीडियो को दिल से लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और यहां पर जो है इस वीडियो में आपका टारगेट रहता है 1000 लाइक का। यदि आपने 1000 लाइक कर दिया तो यकीन मानिए आपके मैं ओरिजिनल पेपर लेके आऊंगा, हर एक सब्जेक्ट का क्लास आपका 9th का, ठीक है। चलिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपका पेपर ऐसा मिलेगा और पेपर मिलने के बाद आपको यहाँ पे आपको देखिए कुछ आपके निर्देश दिए रहेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे निर्देश पढ़ लेने हैं और वीडियो को आपको यहाँ पे लाइव कर देने हैं, ठीक है। तो निर्देश आप पढ़ लीजिए, बहुत ध्यान से पढ़िएगा। 1 से 5 तक के क्वेश्चन आपके वस्तुनिष्ठ रहेंगे और 6 से 23 तक के क्वेश्चन आपके यहाँ पे आंतरिक विकल्प दिया जाएगा, मतलब कि उसमें अथवा सहित क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो चलिए, तो सबसे पहले आपका यहाँ पे आता है आपका सही विकल्प। तो सही विकल्प के क्वेश्चन आपके यहाँ पे टोटल कितने हैं यहाँ पे देख सकते हैं, आपके 6 क्वेश्चन हैं और 6 क्वेश्चन के 6 क्वेश्चन हम एकदम चुटकियों में सॉल्व करेंगे। बस आप ध्यान से देखते जाइए, एक भी नंबर आपके यहाँ पे कम नहीं होने दूंगा। तो चलिए सबसे पहले आपका यहाँ पे लिखा गया है आपका निम्नलिखित में से कौन सा एक परिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्या निकालना बहुत ही सरल है। कैसे निकालना, देखिए बात करा परिमेय, परिमेय मतलब होता है भाई साहब आपका यहाँ पे जो p बटा q के रूप में आपका लिखा जाए, किसके रूप में, p बटा q के रूप में। लेकिन यहाँ पे एक आपका यहाँ पे कंडीशन क्या होता है, q आपका बराबर नहीं होना चाहिए किसके, आपका जीरो के। मतलब आपका जीरो के बराबर यदि q का मान हुआ तो आपका सिंपल से आपका वो परिमेय संख्या नहीं है। तो अब यहाँ पे देखिए आपका जो लिखा है 0.5 सेवन, तो आप इसे लिखेंगे तो सत्तावन बटे आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, पॉइंट हटेगा ना तो दो, दो पॉइंट बाद दशमलव लगा है तो आप यहाँ पे सौ लिख दीजिए। देखिए आपका ये पी बटे क्यू हो गया और आपका क्यू आपका जीरो भी नहीं है, मतलब सेटिस्फाई है। इसके बाद देखिए जीरो वाला, तो जीरो को देखेंगे तो जीरो हुआ और इसके बटे में आप क्या लिखेंगे, आप एक लिखेंगे। भाई किसी के नीचे कुछ नहीं है तो वन तो है ही है, है ना। दस लिखा है तो दस बटा एक आप लिख सकते हैं, क्योंकि दस बटे एक का मान उतना ही होगा और जीरो बटे एक करेंगे तो भी मान आपका जीरो ही होगा। तो देखिए अब यहाँ पे इसमें मिलाइए, आपका क्यू आपका जीरो के बराबर नहीं है, इसमें भी मतलब आपका ये भी सेटिस्फाई है, है कि नहीं है, तो कौन सी परिमेय संख्या है। और इसके बाद देखिए तीसरा पॉइंट एक बटा दो, तो एक बटा दो को भी देखेंगे तो देखिए सिंपल सी बात है आपका यहाँ पे, इसमें भी आपका क्यू बराबर आपका ये क्यू है, ऊपर वाला पी है, तो आपका क्यू आपका जीरो नहीं है, मतलब आपका ये भी सेटिस्फाई है। आपके तीनों के तीनों संख्या क्या हो जाएंगे, आपके यहाँ पे परिमेय संख्या हो जाएंगे, यानी आपका राइट आंसर आपका यहाँ पे आपका उपरोक्त सभी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन देखिए, हमने आपको इतने प्यारे तरीके से समझाया है, इसलिए वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए यार, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हर एक वीडियो का आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा आपके अपने चैनल Jeet Classes India पर। इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन, लेकिन निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद है। तो बहुपद यानी भाई साहब आपका होता क्या है, जिसमें आपके घात होते हैं, आपका रेखिक बहुपद, इसके बाद आपका होता है द्विघात बहुपद, एक होता है आपका यहाँ पे त्रिघात बहुपद। अब देखिए आपको मैं समझाता हूँ कैसे करना है। तो ये आपका अंडर रूट में है तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, और इसके साथ आपका ये भी आपका देखिए आपका ये भी नहीं होगा, हाँ ये वाला बिल्कुल होगा, क्योंकि देखिए आपका यहाँ पे क्या है, आपका x square plus three x है, तो थ्री एक्स करेंगे बराबर आप जीरो रख देंगे, मतलब आपका ये द्विघात बहुपद है। आपको सिंपल तरीके से आपको आंसर यही वाला करना है। इसके बाद आता है आपका यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन। तो तीसरा क्वेश्चन देखिए आपको यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सी परिमेय संख्या एक और दो के बीच में है। देखिए एक और दो के बीच में बहुत सरल है, हम है ना, आपको टेंशन नहीं लेना है, समझिए ध्यान से देखिए क्या लिखा है। एक बटा तीन को लीजिए तो एक में क्या करेंगे आप तीन का भाग देंगे तो क्या निकलेगा, आपको दशमलव लगाना पड़ेगा और इसके बाद आपका दस बनेगा, तीन त्रिकाई नौ, मतलब अब आपका जीरो पॉइंट थ्री आ रहा है, इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब इसके बाद देखिए आप यहाँ पे लीजिए एक बटे पाँच को लीजिए, तो एक में आप पाँच का भाग देंगे तो देखिए पॉइंट लगाइए और यहाँ पे दस हो जाएगा, पाँच दो दस, जीरो पॉइंट आपका टू आता है इसमें। और एक आप लगाइए यहाँ पे चार बटे तीन को लगाइए तो चार बटे तीन मतलब आपको चार में तीन का भाग देना है, तो इसमें देंगे तो आपका यहाँ पे तीन एक कम तीन और एक बचेगा आपका यहाँ पे। अब यहाँ पे पॉइंट लगेगा आपका यहाँ पे, तो तीन आपका तीन का नौ यानी वन पॉइंट थ्री के समथिंग आता है। और लास्ट वाला देखिए सात में आप यहाँ पे भाग देंगे दो का, तो दो तिहाई छः, मतलब आपका ये तीन पॉइंट में आएगा, ठीक है। अब देखिए तीन दो छः एक साढ़े तीन आएगा। अब इसमें पूछा क्या है, क्वेश्चन में पूछा गया है एक और दो के बीच में, तो अगर ये आपको मैं ये वाला देखूं ये ठीक है, क्या लिखा है आपका एक बटा पाँच वाला, तो इसमें आपका जीरो पॉइंट लग रहा है, तो मतलब एक के बीच में तो है ही नहीं, एक से छोटा हो गया जीरो, ठीक है। और इसके बाद देखो आप इसको देखिए क्या लिखा है एक बटा तीन को, तो ये भी जीरो पॉइंट थ्री आ रहा है, मतलब आपका यहाँ पे ये वाला भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, इसलिए नहीं होगा क्योंकि आपका ये जीरो आपका एक से कम हो गया और आपका ये वाला भी कम हो गया, मतलब आपका ये भी कैंसिल हो गया और इसके बाद आपका ये वाला कैंसिल हो गया। अब देखिए एक और दो के बीच पूछ रहा है, तो यहाँ पे देखिए आपका ये, ये वाला आपका जो आया है चार बटा तीन वाला, आपका इसमें वन पॉइंट थ्री आ रहा है, यानी कि आपका ये वन पॉइंट थ्री आपका एक और दो के बीच में है, और दो से ज़्यादा कौन सा है आपका लास्ट वाला जो सात बटे दो दिया है इसमें थ्री पॉइंट फाइव आ रहा है, मतलब आपका यहाँ पे इसमें क्या हो जाएगा आपका ये ज़्यादा हो गया, मतलब आपका राइट आंसर आपका यहाँ पे कौन सा होगा, आपका सा नंबर करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए इसके बाद चलते हैं आपका यहाँ पे अगला क्वेश्चन चौथा, बहुपद four x cube minus five x plus six x square plus one का आपका यहाँ पे घात पूछा है। घात मतलब आपका यहाँ पे होता है सबसे बड़ी घात। देखिए आपका इसमें तीन है सबसे बड़ी घात, इसमें आपका चार है, इसमें आपका दो है, इसमें आपका अचर जो होता है ना आपका एक लिखा है, तो एक में हमेशा जीरो आपका घात होता है, ठीक है, और इसका मान हमेशा आपका ए, एक आता है। देखिए आपका ये आपका यहाँ पे सूत्र होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे आपकी सबसे बड़ी घात आपका यहाँ पे हो जाएगा आपका चार आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद पांचवा क्वेश्चन, बहुपद एक माइनस टू एक्स का आपको शून्य बताना है। तो एक माइनस टू एक्स, देखिए शून्य का मतलब होता है शून्य रख दीजिए, एक माइनस टू एक्स बराबर आपका जीरो। अब यहाँ पे क्या करेंगे, दो एक्स का मान निकालेंगे तो पक्षांतर कर दीजिए, माइनस वाला को उधर कर दीजिए तो दो एक्स प्लस में आ जाएगा और बटे आपका यहाँ पे इधर क्या हो जाएगा बराबर एक होगा। एक्स का मान निकालेंगे तो आपका यहाँ पे एक में दो का भाग दे दीजिए, एक बटा दो आपका आंसर आएगा। कौन सा आंसर होगा इसमें, आपका राइट आंसर यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से आ जाएगा आपका लास्ट वाला आपको द नंबर, ठीक है। तो आपको आंसर ये वाला करना है, देखिए कौन सा वाला, आपको यहाँ पे आंसर ये वाला करना है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए प्लस आपका अंडर रूट बी और ए माइनस अंडर रूट आपका यहाँ पे कोष्टक में है, ठीक है। ये भी बहुत सिंपल है। देखिए आपका एक सूत्र होता है, क्या होता है, जब आपका ए प्लस बी कोष्टक में और ए माइनस बी होता है तो इसके बराबर होता है A square minus B square. Simple सी बात है। अब ए बराबर आपका यहाँ पे अंडर रूट ए है, ठीक है, तो ए के जगह में आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, अंडर रूट रखेंगे और बी की जगह में आपको यहाँ पे आपका अंडर रूट बी लिखेंगे। तो भाई साहब आपका अंडर रूट ए का square minus under root B का स्क्वायर, अब इसे करेंगे तो आपका यहाँ पे ए निकल जाएगा और इसके निकालेंगे तो आपका यहाँ पे बी निकल जाएगा। तो ए माइनस बी मतलब आपका राइट आंसर इसमें आपका ए माइनस आपका बी होगा, बी नंबर आपका यहाँ पे ब नंबर राइट होगा। वीडियो को लाइक करिए, धड़ाधड़ लाइक कर दीजिए। यहाँ पे एक हज़ार आपका यहाँ पे वीडियो का टारगेट है, एक हज़ार लाइक कर दीजिए। यकीन मानिए आपके पेपर डायरेक्टली पे यहाँ पे फंसने वाले हैं। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो आता है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, कुछ नहीं करना आपको। यहाँ पे लिखा है देखिए आपके सात नंबर क्वेश्चन आपका क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, क्या दिया है, सबसे छोटी आपका प्राकृत संख्या क्या होता है? तो भाई साहब सबसे छोटी प्राकृत है, प्राकृत यानी आपका नेचुरल जिसे आप गिन सकें, ठीक है। यदि आपने एक आपका यहाँ पे पेंसिल गिना तो आपका प्राकृतिक जो गिनने से आपका स्टार्ट होती है, जीरो नहीं होगा, जीरो आपका पूर्ण संख्या होता है और छोटी प्राकृतिक संख्या आपका यहाँ पे एक हो जाएगा। सिंपल तरीके से आपको एक करना है। इसके बाद बहुपद जीरो को बहुपद कहा गया है। देखिए भाई साहब जिसमें आपको यहाँ पे जीरो घात होगा, सिंपल सा आपको उसको शून्य बहुपद कहेंगे। क्या कहेंगे आपका यहाँ पे शून्य बहुपद। और आपका यदि आपका ऐसे लिखा है x plus आपका वन तो आपका ये रैखिक बहुपद हो जाएगा, ठीक है। और दो घात रहेगा तो आपका द्विघात, और यहाँ पे तीन हो गया तो आपका त्रिघात हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे तीसरा नंबर सोलह की पावर आपका एक बटा दो है, आपको इसको मान लिखना बहुत सिंपल है। देखिए सोलह को तोड़िए, चार चौको चार की घात करेंगे, चार चौको सोलह हो जाएगा, ठीक है। ऐसे देखिए चार गुणे आपका चार, ये हुआ सोलह हो गया, तो मतलब आपका यहाँ पे घात करिए। अब इसको मैं मिटा देता हूँ, आप समझिए बात को। अब यहाँ के समझने वाली बात क्या है आपको, चार ये हुआ तो मतलब आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है, मल्टीप्लाई कर दीजिए। और यहाँ पे देखिए आप इसका तो निकाल दिए सोलह का, और घात एक बटा दो लिखा है तो मल्टीप्लाई एक बटा दो, दो से दो कैंसिल हुआ, मतलब चार घात आपका एक बराबर आपका चार आएगा। तो सिंपल सा आंसर आपको यहाँ पे चार कर देना है। इसके बाद आपका चौथा क्वेश्चन, अंडर रूट टू एक कैसी संख्या है। देखिए जब भी कोई आपका यहाँ पे अंडर रूट में आए तो हमेशा आप यहाँ पे क्या करेंगे, आपका अपरिमेय संख्या होगा, क्योंकि देखिए सिंपल सी बात है यार, आपका यहाँ पे अंडर रूट आपका हमेशा पॉइंट में ही आंसर आता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पॉइंट में आंसर आएगा और आपका सेटिस्फाई क्या करता है, पी बटा क्यू आपका यहाँ पे जीरो नहीं होना चाहिए, तो जीरो से कम आ रहा है मतलब आपका यहाँ पे सेटिस्फाई अंडर रूट वाले क्वेश्चन होंगे नहीं। जितने अंडर रूट होते हैं सब में जीरो पॉइंट में आंसर आते हैं, इसलिए आपके यहाँ पे अंडर रूट टू आपका यहाँ पे एक अपरिमेय संख्या होगा। और इसके बाद देखिए पांचवा, बहुपद x माइनस थ्री का शून्य, शून्य बहुत सरल है, x माइनस थ्री बराबर जीरो लिख दीजिए तो x का मान आपका यहाँ पे थ्री आ जाएगा। बस सिंपल सा आंसर आप कर दीजिए यहाँ पे थ्री। और इसके बाद छठा क्वेश्चन देखिए, दो परिमेय संख्याओं के मध्य डैश डैश परिमेय संख्या होती है। तो सारे भाई साहब आपके बहुत सारे होती है, कितने होती है, अनंत, आप उन्हें निकालते निकालते थक जाएंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका लिखा है लास्ट में अचर बहुपद की घात क्या होती है, तो मैंने आपको बताया अचर मतलब एक, जैसे देखिए तो एक की घात हमेशा जीरो होती है और मान आपका यहाँ पे आपका दस भी लिखा रहे और जीरो रहेगा तो आपको एक ही आंसर आएगा। तो आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे शून्य करना है आंसर, ठीक है। चलिए हो गया। अब इसके बाद आपका यहाँ पे क्वेश्चन आता है सही जोड़ी वाले क्वेश्चन। वीडियो को दिल से लाइक कर दो यारो, क्योंकि आप यहाँ से टॉपर निकलकर बनने वाले 9th के पेपर में आपको जो आने वाला है वहां पे आपके त्रैमासिक के नंबर पूरे के पूरे आपको जुड़ेंगे, इसलिए आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है और पूरा भरोसा करना है और यहाँ पे पेपर में गर्दा मचा के आना है। देखिए सही जोड़ी बहुत सिंपल है, आप यहाँ पे देखिए छः माइनस में है और प्लस आपका देखिए मतलब आप किसी से छः रुपये उधार लिए हैं और तीन रुपये से लौटा दिए तो तीन रुपये अभी भी आपका उधार बचा है, मतलब कौन सा होगा, माइनस थ्री में आंसर आएगा। तो सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे यहाँ पे माइनस थ्री में कर देना है। ये देखिए आपका यहाँ पे इसमें आएगा। इसके बाद देखिए आपका मैं आपको हर एक चीज़ें समझा देता हूँ क्लियर कि आपका यहाँ पे ये आपका हो गया। अब इसके बाद देखिए दूसरा यहाँ पे माइनस पाँच और माइनस चार, देखिए पाँच गुणे चार करेंगे तो पाँच को बीस आएगा, लेकिन माइनस माइनस आपका प्लस हो जाएगा, यानी आपको आंसर प्लस में करना पड़ेगा आपको यहाँ पे बीस। और इसके बाद एक बटा चार लिखा है तो एक बटा चार को आप यहाँ पे समतुल्य भिन्न क्या करेंगे, एक बटा चार ऐसे लिखिए और देखिए इसका डबल मैं दो करता हूँ ऊपर नीचे तो दो एक कम दो और चार दूनी आठ, यानी दो बटे आठ आपका यहाँ पे समतुल्य आएगा। तो आपको आंसर, आपको इसका आंसर आपको यहाँ पे दो बटे आठ करना है। और इसके बाद देखिए चौथा, चौथा लिखा है दो बटे सौ, तो दो बटे सौ जो आप करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, सिंपल तरीके से कुछ नहीं करना आपको यहाँ पे, आप इसे काट दीजिए। क्या करेंगे आप काटेंगे, भाग सौ में दो का भाग देंगे तो जीरो पॉइंट आपका जीरो आपका टू यहाँ पे आंसर आएगा। कौन सा वाला आपका यहाँ पे सी वाला आंसर आएगा, तो आपको इसमें आंसर आपको यहाँ पे सी में करना है। और इसके बाद जीरो पॉइंट आपका वन लिखा है तो जीरो पॉइंट वन मतलब क्या होता है आपका यहाँ पे एक बटे आपका दस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक पॉइंट बाद दशमलव लगा है तो एक बटा दस मतलब आपका यहाँ पे पहला वाला आपका ऑप्शन आपका यहाँ पे सही होगा, ठीक है। इसके बाद लास्ट वाला देखिए माइनस दो में आपका यहाँ पे दो का भाग देना है, तो भाई साहब दो में जब दो का भाग देंगे आप समझिए दो में दो का तो आपका कट जाएगा एक से, तो यानी आपका एक आएगा, यानी कि आपका इसका आंसर आपका हो जाएगा आपका वन, ठीक है। अब यदि आप नहीं समझे हैं तो हम आपको अच्छे से समझाते हैं। देखिए अब यहाँ पर देखिए मैं आपको अच्छे से लगा देता हूँ, आपका पहले का आंसर इसका जो है आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस आपका यहाँ पे थ्री होगा, और इसके बाद पाँच चार आपका पंच को बीस हो जाएगा ये वाला, और एक बटा चार का आपको आंसर सिंपल तरीके से आपको क्या करना पड़ेगा, इसे करने के लिए आपको यहाँ पे दो बटा आठ और दो बटे सौ का आंसर आपको यहाँ पे पॉइंट वाला और आपका जीरो पॉइंट वन का आपका यहाँ पे एक बटे दस और इसका आंसर आपका दो, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट करिए और आगे बढ़ जाइए। इसके बाद क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पे आपका निम्नलिखित में से आपको यहाँ पे एक शब्द में आपको उत्तर देना है, तो आपका यहाँ पे जो आपका आंसर आना चाहिए बहुत सिंपल तरीके से आपको करना है, कुछ नहीं करना है। सात नंबर क्वेश्चन है, देखिए पहला लिखा है बहुपद seven x square minus x cube plus seven x minus four का आपका घात बताना है। तो घात मतलब आपका सबसे बड़ा घात, और सबसे बड़ा घात मतलब आपको बताया कि सबसे बड़ा घात आपका इसमें क्या हो जाएगा, आपका यहाँ पे तीन होगा, तो आंसर आपको इसमें तीन लिखना है। इसके बाद under root five under root five और टू अंडर रूट फाइव का गुणनफल, देखिए ये भी करना बहुत आसान है। तो पाँच under root five multiply two under root five, अब देखिए फाइव फाइव का होगा तो यहाँ पे आपका पाँच आएगा, ठीक है। अंडर रूट से जब अंडर रूट का मल्टीप्लाई होता है तो आपका यहाँ पे अंडर रूट हट जाता है, तो पाँच और ये पाँच गुणे दो लिखा है तो पाँच गुणे आपका दो गुणे पाँच, ठीक है। तो दो दो पाँच दूनी दस, दस पना पचास, आपका इसमें आंसर क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे पचास कर देना है। तो चलिए यहाँ पे आंसर कर दीजिए, आपका क्या हो जाएगा, आपका इसमें पचास आंसर आपका यहाँ पे ये हो गया, ठीक है। तो आपको यहाँ पे आंसर पचास कर देना है। अब पचास हो गया इसका। अब इसके बाद देखिए तीसरा बहुपद x square minus three x square plus two x plus four का आपको एक्स का गुणांक। देखिए ऐसे क्वेश्चन करने के लिए बहुत सिंपल है, आप एक्स स्क्वायर मतलब आपको इसकी बात कर रहा है, तो इसमें गुणांक गुणा किससे हुआ है, माइनस थ्री से। देखिए माइनस लगा है ना इसमें, तो माइनस थ्री आपका यहाँ पे इसका हो जाएगा। तो आप सिंपल तरीके से आंसर इसमें आप कर दीजिए माइनस थ्री हो जाएगा। इसके बाद चौथा, एक बटा सात और दो बटे सात के बीच कितने परिमेय संख्याएं हैं, तो आपको इसको करना बहुत सिंपल है। आप क्या करेंगे, इनको आप इसे कुछ मत करिएगा, सिंपल तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ तरीका कैसे करना है। इसका सूत्र होता है एक बटा दो और आपका अंदर ए प्लस बी होता है, ठीक है। तो आप जोड़ दीजिए, क्या करेंगे, जोड़ेंगे जब दोनों को तो एक दो, एक बटे दो आपका यहाँ पे बाहर हो जाएगा और एक बटा सात प्लस आपका दो बटे सात, इसे करेंगे तो इसका आपका एलसीएम सात आ जाएगा और तीन बटे सात और एक बटा दो का मल्टीप्लाई गुणा, तो देखिए तीन एक कम तीन और सात दूनी चौदह, मतलब आपका यहाँ पे सिंपल तरीके से तीन बटा चौदह आपका यहाँ पे आंसर होगा। क्या होगा, तीन बटा आपका यहाँ पे चौदह आप आंसर कर दीजिए, बिल्कुल आपका कोई आपका यहाँ पे गलत नहीं होगा। क्या लिखेंगे आप, तीन बटे आपका चौदह आपका यहाँ पे आंसर होगा। इसके बाद देखिए पांचवा क्वेश्चन, माइनस थ्री से छोटा कोई एक पूर्णांक संख्या लिखो। तो माइनस थ्री से छोटा क्या होगा, हमेशा इससे आपको बढ़ाना पड़ेगा, माइनस टू नहीं होगा, वो तो इससे बड़ा कहलाएगा। क्योंकि देखिए आप किसी से एक रुपये उधार लेते हैं तो वो आपका एक रुपये हो गया, लेकिन आप किसी से दो रुपये उधार लेते हो तो माइनस टू, मतलब उधार लेना मतलब आपका माइनस, तो माइनस एक, और इससे बड़ा आपका क्या है कि भाई आप दो रुपये उधार लिए, और इससे बड़ा क्या हुआ मतलब आप तीन रुपये उधार ले लिए, इससे और बड़ा तीन रुपये उधार कर्जा चुकाना है आपको, और चार मतलब आपका होता है चार रुपये आपको कर्जा चुकाना है भाई साहब आपका आंसर। तो इससे बड़ा हमारा क्या होगा, माइनस टू नहीं होगा, हमारा माइनस आपका यहाँ पे क्या होगा, माइनस आपका यहाँ पे फोर होगा। कैसे, और यदि आप ऐसे नहीं समझ पा रहे हैं तो ऐसे समझिए, देखिए आप यहाँ पे जीरो होता है, इसके बाद आपका माइनस वन होता है, इसके बाद माइनस टू होता है, इसके बाद माइनस थ्री और माइनस फोर, ऐसे करके बढ़ता जाएगा। मतलब आपका यहाँ पे हमेशा पैरेलल जाता है, यानी उस साइड आपका यहाँ पे बढ़ता जाएगा मान, ठीक है। चलिए अब इसके बाद जो है यहाँ पे चार कर दीजिएगा। इसके बाद क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, आपको बताना है क्या शून्य आपका परिमेय संख्या है, तो बिल्कुल है, क्योंकि मैंने बताया यदि आपका शून्य बटे एक आएगा, नीचे आपका जीरो नहीं हुआ मतलब आपका परिमेय संख्या है, तो आपको यहाँ पे क्या कर देना है, परिमेय संख्या है, ठीक है। आपको यहाँ पे लिख देना है परिमेय संख्या है, ठीक है, आपका ये आंसर होगा। लास्ट वाला देखिए यहाँ पे मैंने इसको बताया आपको, यहाँ पे जब ऐसे मान आएगा तो आपका वन आंसर आता है। क्या आता है आपका यहाँ पे वन आंसर आता है, तो आपको इसका आंसर सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे एक करना है। क्या करना है आपको यहाँ पे एक हो जाएगा। चलिए ये कंप्लीट हुआ। इसके बाद वीडियो को लाइक करिए, फटाफट लाइक करिए। और इसके बाद आपको पांचों क्वेश्चन, ऐसा वीडियो आपको यहाँ पे यूट्यूब पर नहीं मिलेगा जो आपको इतने अच्छे तरीके से आपको समझाया जाए। इसके बाद आपका आता है सत्य और असत्य वाले क्वेश्चन। तो थ्री अंडर रूट फाइव क्या आपका एक परिमेय संख्या है, तो मैंने बताया जब भी आपका अंडर रूट आता है आपका वहाँ पे परिमेय संख्या हो ही नहीं सकता। आपको आंसर आपको इसमें असत्य करना है। क्या करना है आपको, असत्य करना है। इसके बाद देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या लिखा है, दूसरा क्वेश्चन आपका यहाँ पे लिखा गया है बहुपद टू एक्स प्लस फाइव में अचर पद क्या आपका पाँच है। बिल्कुल देखिए जो आपका जिसका मान नहीं बदलता उसे कहते हैं अचर, यानी संख्या, संख्या कोई भी आपका होगा अचर होगा, आपको इसमें सत्य करना है। इसके बाद देखिए तीसरा क्वेश्चन, क्या अपरिमेय संख्या का दशमलव प्रसार अनवसानी आवर्त अनावर्ती होता है? तो तीसरे का आंसर आपको सिंपल से आपको सत्य करना है, ठीक है, बिल्कुल आपका सही है। और इसके बाद आपको मैं इसको अलग वीडियो में आपको समझा दूंगा, क्योंकि आपको यहाँ पे समझाना पड़ेगा भाग देकर। इसके बाद प्रत्येक प्राकृतिक संख्या का आपका क्या एक पूर्ण संख्या होती है? देखिए प्रत्येक आपका जो प्राकृतिक संख्या होता है वो आपका पूर्ण संख्या नहीं होता, क्योंकि पूर्ण संख्या आपका जीरो होता है और जीरो तो आपका प्राकृतिक संख्या में होता ही नहीं है, ठीक है। तो आपका पूर्ण संख्या जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो वन टू, और पूर्ण संख्या आपका एक से स्टार्ट होता है। तो प्रत्येक आपका प्राकृतिक संख्या आपका होल नंबर यानी पूर्ण संख्या नहीं हो सकता, यानी आपको इसमें आपको असत्य करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पे असत्य करना है। इसके बाद देखिए पांचवा क्वेश्चन, प्रत्येक पूर्ण संख्या क्या आपका एक धनात्मक पूर्णांक होता है? तो आपको जो पांचवा होता है आपका ये आपका क्या होगा, देखिए चौथा जो आपका यहाँ पे आंसर हुआ आपका यहाँ पे बताना पड़ेगा भाई साहब, आपका यहाँ पे पूर्ण संख्या का धनात्मक होता है, तो आपको यहाँ पे इसमें भी आपको यहाँ पे असत करना पड़ेगा। और इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन, प्रत्येक परिमेय संख्या एक क्या आपका एक पूर्णांक होता है? तो परिमेय संख्या आपका यहाँ पे क्या होता है, पूर्णांक आपका नहीं हो सकता है, क्योंकि भाई साहब परिमेय संख्या में आपका यहाँ पे क्या होता है, किसी में आपका पूर्ण अंक आपका जरूरी नहीं कि उसमें, क्योंकि आप एक बटा दो को भाग दीजिए तो जीरो पॉइंट आपका फाइव आएगा, तो मतलब आपका देखिए दशमलव में आ रहा है, ठीक है। तो पूर्णांक पूर्ण मतलब पूर्ण अंक की बात कर रहा है, तो पूर्ण अंक कहाँ है आपका यहाँ पे पूरा अंक नहीं है, आपका आधा है, यानी आपको यहाँ पे असत्य करना है। क्या करना है आपको इसमें, इसमें आपको असत्य कर देना है। चलिए कॉपी पर लिख लीजिए। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, आपका क्वेश्चन नंबर छः, देखिए खाली बॉक्स। अब यहाँ से आपके क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं, तो आपको ये क्वेश्चन आपके पेपर में डायरेक्टली फंसेंगे। एक एक क्वेश्चन कॉपी पर लिख लेना। यहाँ पे तीन सौ पैंतालीस गुणे पाँच, देखिए पाँच गुणा करिए, पाँच गुणा करने के लिए हमेशा आप क्या करिए, पचम पच्चीस हो जाएगा और इसके बाद हासिल दो आएगा, पाँच चौको बीस, दो बाईस और हासिल आपका दो, पाँच दो दस, दो बारह, ठीक है। तो बारह आपका पच्चीस आपका यहाँ पे आंसर आएगा। यहाँ पे देखिए आपको पाँच दिए पंद्रह, दो सत्रह आएगा, ठीक है। क्या आएगा, सत्रह सौ पच्चीस, ठीक है, सत्रह पच्चीस आपका आंसर आएगा। ये आपका देखिए आपको यहाँ पे आंसर हो गया, आपको यहाँ पे बता दिया गया। और इसके बाद आपका पुराने वाला क्वेश्चन, ठीक है, उस वाले का। अब इसका देखिए यहाँ पे आपको गुणा करना है, तो गुणा करेंगे, बहुत सिंपल है। यहाँ पे देखिए तीन दशमलव पाँच को आपको लिखने पड़ेगा, तीन बटा आपका देखिए पैंतीस और एक अंक बाद आपका दशमलव लगा है तो बटे आपका दस और यहाँ पे तीन बटा आपका यहाँ पे दस हो जाएगा। अब क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करिए, पैंतीस तिहाई आपका एक सौ पाँच और दस दहम आपका सौ, यानी आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे वन पॉइंट जीरो फाइव आपका यहाँ पे उत्तर आ जाएगा। क्या आ जाएगा आपका उत्तर, आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। चलिए इसके बाद क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पे सातवां क्वेश्चन देखिए, तो सातवां क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है, दिए गए सवाल को हल करके बॉक्स में उत्तर लिखिए। तो 805 भागे आपका 10, ठीक है, तो आप इसमें भाग देंगे तो सिंपल तरीके से भाग दे दीजिए। तो देखिए दस अट्ठे अस्सी और क्या होगा, पाँच आएगा। अब पाँच यहाँ पे आपका क्या हो गया, आपका शेषफल हो गया। तो आपको यहाँ पे लिख देना पड़ेगा कि आपका अस्सी आपका यहाँ पे भागफल और पाँच आपका यहाँ पे शेषफल। तो सिंपल सा आपको आंसर यहाँ पे ये करना पड़ेगा। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन अथवा वाला, तो अथवा वाला क्वेश्चन आपका यहाँ पे इसको सरल करना है। तो सरल कैसे करें, देखिए चार बटे ग्यारह लिखिए, इसके बाद पाँच बटे बाईस और काट दीजिए। काटेंगे कैसे, काटना बहुत आसान है। काटने के लिए आपको यहाँ पे दो से काटिए, दो दूनी चार और इसको ग्यारह से काट दीजिए, ठीक है। अब दो पंचे आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए चार दूनी आपका यहाँ पे दो से कट गया ना, तो दो आपका बचेगा, तो पाँच दूनी आपका यहाँ पे आपका चार, देखिए दो दूनी चार कट गया तो दो गुणे दो, ठीक है। तो सिंपल तरीके से आपको इसमें काटना पड़ेगा। आप इसे क्या करेंगे, पहले देखिए आपको समझिए, यहाँ पे ऐसे समझना पड़ेगा, चार बटा ग्यारह लिखिए और जब आप इसके भाग को आप बदलेंगे तो यहाँ पे गुणा करेंगे तो आपका उल्टा हो जाएगा, बाईस आपका ऊपर हो जाएगा, पाँच आपका नीचे चल जाएगा, तो बाईस और बटे ग्यारह, ठीक है। अब देखिए समझ में समझिएगा, तो ग्यारह दूनी आपका यहाँ पे हो जाएगा बाईस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे पाँच हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा पाँच, तो चार दूनी आठ और आपका यहाँ पे पाँच, आठ बटे पाँच आपका यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आपको कटा के बता दिया है, वीडियो को लाइक करिए। इसके बाद आपका यहाँ पे आता है क्वेश्चन आठवां। तो क्वेश्चन आठवां में आपको कुछ नहीं करना है, दी गई आकृति आपको यहाँ पे छायांकित भाग को आपको भिन्न के रूप में आपको लिखना है। तो बहुत सिंपल है, देखिए आपको इसे पहले आपको खंधे गिनना है, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल आपके छः हैं और रंगा कौन सा है, छायांकित भाग मतलब आपका ये है एक है, तो आपका एक बटा क्या हो जाएगा, टोटल कितने आपके छः हैं, तो एक बटा छः आपका इसका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए इसका आंसर एक बटा छः हुआ। अब इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे इसको सरल करना है, तो सरल करना बहुत सिंपल है, जब भी आपका हर समान हो तो कुछ मत करिए, आप यहाँ पे सीधा सीधा उतार दीजिए पाँच, इसके बीच में आपका प्लस लिखा है तो यहाँ पे पाँच, इसके बाद प्लस आपका यहाँ पे छः हो जाएगा और आपका यहाँ पे माइनस लिखा है, माइनस तीन लिखिए और बटे तीनों समान है, आपका यहाँ पे हर आपका बारह हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह और ग्यारह में तीन घटाइए आपका यहाँ पे आठ, आठ बटे बारह। अब इसे काट दीजिए, दो चौको आठ और तीन चौको बारह, ठीक है। तो आपका यहाँ पे दो बटा तीन आपका यहाँ पे आंसर निकल कर आ रहा है, आपको ये आंसर कर लेना है और वीडियो को लाइक कर देना है। और चलिए इसके बाद क्वेश्चन आपका, आपका आता है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ। रेणु जो है अपने छह दोस्तों के साथ गोलगप्पे खाने गई और उसे दुकानदार ने उन्हें बहत्तर गोलगप्पे खिलाए। अगर ये सब ने बराबर गोलगप्पे खाए तो बताएं प्रत्येक साथी ने कितने गोलगप्पे खाए। मैं आपको अथवा सहित आंसर बता रहा हूँ। देखिए टोटल दोस्त आपके छः थे, कुल गोलगप्पे कितने थे बहत्तर थे। तो भाई साहब प्रत्येक गोलगप्पे कितने खाएंगे, बहत्तर में छः का भाग करिए, मतलब यहाँ पे बारह गोलगप्पे एक आपका यहाँ पे खाते हैं, ठीक है। तो बारह बारह गोलगप्पे सबने खाए। और इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, रोहन ने एक स्टेशनरी शॉप से एक सौ सैंतीस रुपये कापियाँ और छियासी रुपये के पेन खरीदे, तो रोहन ने कुल कितने आपके रुपए दिए। तो भाई साहब एक सैंतीस रुपये कॉपी और छियासी रुपये का आपका यहाँ पे पेन, दोनों को जोड़ दीजिए, दोनों को जोड़ेंगे तो आपका यहाँ पे आंसर निकल कर आ जाएगा दो सौ आपका यहाँ पे तेईस रुपये, ठीक है। चलिए यहाँ पे आपका दोनों का आंसर मिल जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन आपका यहाँ पे ये कंप्लीट हुआ, यहाँ पे देख लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन आपका आता है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दसवां। तो दसवां क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, खाली बॉक्स में उचित संख्या लिखकर आपके दिए गए आपके भिन्न का समतुल्य आपको भिन्न लिखना है, ठीक है। तो कुछ मत करिएगा, आपको बहुत सिंपल है, इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। आठ बटे अस्सी लिखा है ना, तो आठ बटे अस्सी करिए और बराबर दो इस, इसको निकालना है तो बटे एक्स कर दीजिए। आप मल्टीप्लाई करिए तो यहाँ पे आठ एक्स आ जाएगा और आठ एक्स बराबर अस्सी दूनी एक सौ साठ। तो आप एक्स का मान निकालेंगे, एक सौ साठ में आठ का भाग आठ दूनी सोलह यानी बीस आपका निकल कर आएगा। तो आपको यहाँ पे बीस भर देना है। क्या भरना है आपको यहाँ पे? बीस, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सिंपल देखिए आपको ये लगा दिया गया है। तो आप यहाँ पे ये आंसर करिए और इसके बाद आपका इसके अथवा क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है, किसी आयताकार कार्ड की लंबाई 12 सेंटीमीटर है और चौड़ाई 8 सेंटीमीटर है, तो कार्ड का परिमाप कितना होगा? तो आपको इसका परिमाप निकालना है। तो बहुत सिंपल है, आपका परिमाप यहाँ पे हो जाएगा वर्ग का परिमाप। देखिए बात कर रहा है आपका आयताकार की बात कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे समझिए, अब आपको बात को समझना पड़ेगा। एक आयताकार आपका लंबाई और चौड़ाई की बात कर रहा है, तो आपका यहाँ पे सूत्र होता है, देखिए कार्ड का परिमाप हो जाएगा दो लंबाई प्लस चौड़ाई। तो लंबाई कितना है आपका बारह है और चौड़ाई आपका आठ, लिख दीजिए बारह आठ बीस हो जाएगा और बीस दूनी आपका चालीस सेंटीमीटर। आपको यहाँ पे इस प्रकार से करना है। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को करिए सब्सक्राइब। और इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन ग्यारहवा आता है, तो ग्यारहवा से लेकर आपके यहाँ पे लास्ट आपका यहाँ पे टोटल कितने हैं आपके तेईस क्वेश्चन, इनके आंसर आपको हम सबसे पहले प्रोवाइड करेंगे। बस आपको क्या करना है, अभी आपको वेट करना है, जिससे आपको यहाँ पे टोटल आपके तेईस तक के आंसर कंप्लीट आपको आंसर मिल सके। कॉपी पर लिखिए, प्रैक्टिस करिए, समझिए, बार बार देखिए और यहाँ पे टॉपर बन के निकलिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे।